केम छो पब्लिक। तो आज हम करने वाले हैं random variable के एग्जाम्पल। तो देखते हैं random variable में कौन सा एग्जाम्पल हमको दिया गया है। तो आज random variable में एग्जाम्पल दिया हुआ है कुछ ऐसा। Distribution Function का हमारे पास एग्जाम्पल है। A discrete random variable x has the following probability distribution, यानी कि probability का एक डिस्ट्रीब्यूशन हमको दिया गया है जिसमें x की वैल्यू क्या है, minus two, minus one, zero, one, two and three. जहां पे probability दी हुई है, यानी कि जब माइनस टू होगा क्वेश्चन में तब probability क्या मिलेगी, पॉइंट वन, माइनस वन होगा तब के, उसी तरह से जीरो के लिए पॉइंट टू है, वन के लिए टू के है, टू के लिए पॉइंट थ्री probability है एंड थ्री के लिए है probability हमारी थ्री के। तो यहाँ पे सबसे पहले हमको फाइंड करनी है के की वैल्यू। सेकेंड क्वेश्चन है probability of x greater than two, greater than और equal to two, and third question है हमारा probability minus two less than x less than two. तो देखते हैं कैसे करेंगे हम। सबसे पहला क्वेश्चन जो है हमारे पास वो है कि k की वैल्यू फाइंड करनी है। यहाँ पे हमको ये पता है कि कोई भी probability का क्वेश्चन हो उसमें जो आंसर मिलेगा उसकी सम क्या होना चाहिए, उसका सम होना चाहिए वन, तभी वो आंसर हमारा क्या होगा, करेक्ट होगा। यानी कि यहाँ पे probability तो दी हुई है, यानी कि इसका भी सम क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। यानी कि summation of probability x is equal to x is equal to क्या होना चाहिए, वन। यहाँ पे सारे की सारी probability का सम क्या होना चाहिए, वन, यानी कि point one plus k plus point two plus two k plus point three plus three k is equal to sum क्या होना चाहिए, वन। चलिए point one plus point two point three plus point three point six plus k plus two k three k plus three k six k is equal to one. इसको सामने की साइड भेज देते हैं, यानी कि six k is equal to one minus point six, यानी कि पॉइंट फोर बचेगा। यानी कि six k is equal to point four को हम लिख सकते हैं फोर अपॉन टेन, यानी कि k is equal to हो जाएगा फोर अपॉन सिक्स को सामने की साइड डिवीजन में, यानी कि सिक्सटी, यानी कि ये मिल गया k की वैल्यू हमको मिल गई वन अपॉन फिफ्टीन। अभी ये जो k की वैल्यू मिली हमको उसको यहाँ पे रख देते हैं। यहाँ पे तो पॉइंट वन है, k तो है नहीं, तो यहाँ पे रखने की जरूरत नहीं। यहाँ पे k है तो इसकी जगह पे आ जाएगा वन अपॉन फिफ्टीन।
यहाँ पे पॉइंट टू है, यहाँ पे टू के है, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा टू अपॉन फिफ्टीन। यहाँ पे पॉइंट थ्री है, यहाँ पे थ्री के है, यानी कि यहाँ पे आ जाएगा थ्री अपॉन फिफ्टीन। मिल गई सारी की सारी वैल्यू। सेकेंड क्वेश्चन क्या बोलता है हमारा? सेकेंड क्वेश्चन बोलता है probability x greater than और इक्वल टू टू। सेकेंड क्वेश्चन हमारा है probability of x greater than और इक्वल टू टू, यानी कि x की वैल्यू दो से बड़ी होनी चाहिए या फिर दो होनी चाहिए, यानी कि probability of x is equal to two plus probability of x is equal to three. दो ही वैल्यू है, टू एंड थ्री, टू से बड़ी एंड टू से इक्वल। चलिए probability ऑफ टू क्या मिली? पॉइंट थ्री, यानी कि थ्री अपॉन टेन लिख सकते हैं इसको, plus probability of x is equal to three क्या मिली? थ्री अपॉन फिफ्टीन, यानी कि थ्री अपॉन फिफ्टीन लिख देते हैं। एलसीएम ले लेते हैं थर्टी, इसको थर्टी करने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई डिवाइड यानी कि नाइन प्लस इसको टू से मल्टीप्लाई डिवाइड यानी कि सिक्स, यानी कि ये मिल गया हमको nine plus six fifteen, fifteen upon thirty यानी कि ये हो गया टू, यानी कि हमको आंसर मिल गया वन अपॉन टू, यानी कि probability of x greater than और इक्वल टू टू का आंसर मिल गया हमको वन अपॉन टू। अभी थर्ड क्वेश्चन क्या था? Probability of minus two less than x less than two. यहाँ पे सिर्फ लेस देन है, इसका मतलब माइनस टू एंड टू उसमें इंक्लूड नहीं होगा, तो क्या क्या इंक्लूड होगा? Minus one, zero and one. चलिए लिख लेते हैं। थर्ड वन है हमारा probability of minus two less than x less than two, यानी कि probability of x is equal to one minus one plus probability of x is equal to zero plus probability of x is equal to one. चलिए माइनस वन के लिए probability क्या मिली थी? वन अपॉन फिफ्टीन प्लस जीरो के लिए क्या मिली थी? पॉइंट टू, यानी कि टू अपॉन टेन लिख सकते हैं इसको, प्लस वन के लिए क्या मिली थी? टू अपॉन फिफ्टीन, तो यहाँ पे भी आ जाएगा टू अपॉन फिफ्टीन। एलसीएम हो जाएगा थर्टी, इसको थर्टी करने के लिए टू से मल्टीप्लाई यानी कि two into one two plus इसको थर्टी करने के लिए थ्री से multiply two into three six plus इसको थर्टी करने के लिए टू से मल्टीप्लाई यानी कि टू इंटू टू फोर। चलिए सिक्स प्लस टू Eight, eight plus four twelve, twelve upon thirty. Two से इसको हो जाएगा क्या, किससे कैंसिल आउट हो जाएगा, सिक्स इंटू टू, यहाँ पे हो जाएगा six into five, six six cancel out, यानी कि आंसर मिल गया टू अपॉन फाइव। यानी कि probability of minus two less than और less than x less than two, उसकी probability क्या मिल गई टू अपॉन फाइव, जो हमको फाइंड करने के लिए बोली गई थी।